तो यार लास्ट वीडियो में बहुत सारे लोगों ने पॉइंट आउट किया था कि भैया आपने अप्रेंटिसशिप बोला है, इसको इसकी प्रोनाउंसिएशन है अप्रेंटिसशिप। तो यार अप्रेंटिसशिप, अप्रेंटिसशिप जो भी इसकी प्रोनाउंसिएशन है वो तुम समझ लो बेटर। अप्रेंटिसशिप, अप्रेंटिसशिप, तो जो भी इसकी प्रोनाउंसिएशन है एग्जैक्टली हम उसके बारे में आज डिस्कस करने वाले हैं। काफ़ी सारे बच्चों को लिंक आया है इस पर्टिकुलर अप्रेंटिसशिप का, मैं तो अप्रेंटिसशिप बोलूँगा यार, ठीक है। तो इसके बारे में हम डिस्कस कर रहे होंगे इन डिटेल कि क्या क्या तुम्हें पढ़ना है, क्या क्या सिलेबस होता है, कैसे तुम इसके लिए प्रिपेयर कर सकते हो, कहाँ से तुम पढ़ सकते हो। मतलब बहुत शॉर्ट नोटिस पे है, तीन चार दिन बचे हैं, तीन चार दिन में कुछ लास्ट मिनट रिवीजन के लिए है, वो सारी चीज़ें हम इसमें डिस्कस कर रहे होंगे। पूरी वीडियो को एंड तक ज़रूर देख सकते हो, काफ़ी सारी चीज़ें सीखने को मिलेंगी यार। अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हो जिनके पास टेस्ट लिंक आया है। अगर नहीं आया है तो नेक्स्ट ईयर अगर तुम अप्लाई करोगे तो नेक्स्ट ईयर के लिए भी ये वीडियो देख सकते हो। तो सबसे पहले थोड़ा सा अप्रेंटिसशिप के बारे में समझ लेते हैं। वैसे मैंने पिछली वीडियो में बहुत अच्छे से बताया था कि this is a program by Google जिसमें वो तुम्हें ट्रेनिंग देते हैं कि इन चार डोमेन्स में देर आर फोर अप्रेंटिसशिप्स। तो कौन कौन सी अप्रेंटिसशिप्स हैं? Apprenticeship for four four apprenticeships are there. सबसे पहले there is something known as digital marketing, right. फिर एक अप्रेंटिसशिप है आईटी अप्रेंटिसशिप, फिर एक अप्रेंटिसशिप है डेटा एनालिटिक्स की, एंड एक है project management की। तो ये चार फील्ड्स में यार अप्रेंटिसशिप्स हैं जिसके लिए मतलब लोगों को टेस्ट लिंक्स आए हैं। इस वीडियो में हम बेसिकली थोड़ा ज़्यादा आईटी अप्रेंटिसशिप और डेटा एनालिटिक्स अप्रेंटिसशिप कवर कर रहे होंगे, but digital marketing and project management को भी थोड़ा थोड़ा टच कर लेंगे कि इनमें क्या हो सकता है, ताकि तुम्हें बेटर क्लैरिटी हो सके। इस अप्रेंटिस मैं आगे से अप्रेंटिसशिप बोलूँगा ही नहीं, मैं प्रोग्राम बोल रहा हूँ इस प्रोग्राम में, ठीक है। तो इस प्रोग्राम में आ, सबसे पहले हम बात करते हैं यार डेटा एनालिटिक्स वाली अप्रेंटिसशिप, ठीक है। डेटा एनालिटिक्स वाली अप्रेंटिसशिप में क्या होता है, मतलब आ, सबसे पहले तो ऑनलाइन टेस्ट होता है। ऑनलाइन टेस्ट के बाद फिर तुम्हारा टेलीफोनिक राउंड होता है, उसके बाद एक आध इंटरव्यू होता है एंड you are selected. मतलब बहुत ज़्यादा टफ नहीं होता, उनको जस्ट ये चाहिए कि बंदा टेक्निकली साउंड हो, दे डोंट वांट कि यार बंदा एक्सपर्ट हो, दे डोंट वांट बस थोड़ा उसका कम्युनिकेशन अच्छा हो, this is what they want. तो डेटा एनालिटिक्स अप्रेंटिसशिप में मतलब कौन से टेक्नोलॉजीज़ पे काम कर कर सकते हो, तो मतलब आर, पाइथन या फिर एक्सेल, एसक्यूएल, मतलब इसके अराउंड तुम्हारा काम हो सकता है। या अगर तुम तुम्हें इन सब में इंटरेस्ट है तो मतलब this one would be suitable for you. अब इसमें टेस्ट पैटर्न क्या है, तीस मिनट्स का टेस्ट होगा एंड थर्टी मिनट्स में तुम्हें कितने क्वेश्चंस करने हैं, फोर्टीन टू फिफ्टीन क्वेश्चंस आएंगे। मेजरली डेटा एनालिटिक्स वाली इंटर्नशिप में इस टेस्ट में वो कॉग्निटिव एबिलिटी reasoning, mental ability. मतलब इसमें कुछ बहुत hard and fast technical knowledge नहीं है, ये बेसिक चीज़ें हैं जो तुमसे पूछी जा सकती हैं, राइट। अगर कॉग्निटिव एबिलिटी या फिर रीजनिंग या फिर मेंटल एबिलिटी की भी बात करें तो इसमें तुम देख सकते हो aptitude, right, aptitude, maths. Maths में क्या क्या, मैथ्स में जैसे profit and loss is an important topic, right. फिर there is something known as permutations and combinations, फिर देयर इज लाइक थोड़ा ज्योमेट्री, बेसिक ज्योमेट्री, मतलब ऐसे बहुत, बहुत हार्ड एंड फास्ट नहीं, थोड़ा उस टाइप के मैथ्स के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। Then aptitude and logical reasoning में क्या पूछा जा सकता है, जैसे basic series completion, right, coding decoding, direction sense test, puzzles. मतलब ऐसे ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, पजल्स आती आती हैं। पजल्स में क्या होता है कि जैसे तुम्हें एक पैराग्राफ दिया, उसको पढ़ के देर आर फोर क्वेश्चंस, तो पैराग्राफ में मतलब ऐसे अरेंजमेंट हो सकती है, sitting arrangement, like let's say there are ten people sitting in a circle, कोई किसी के बगल में बैठा है, कोई किसी के बगल में बैठा है, तो तुम्हें एंड में पोजीशंस आइडेंटिफाई करनी है, कौन क्या है, कौन क्या काम करता है एंड कौन कहाँ पे बैठा है एग्जैक्टली। टेस्ट को देने के लिए तुम्हें क्या ध्यान में रखना है, इसके लिए कुछ एज सच प्रिपरेशन बहुत ज़्यादा हार्ड एंड फास्ट की ज़रूरत नहीं है। जो मेन चीज़ तुम्हें प्रिपेयर करनी है, जो मेन चीज़ का तुम्हें ध्यान रखना है, दैट इज़ टाइम मैनेजमेंट। तुम कितने अच्छे से अपने टाइम को मैनेज कर पाते हो एंड कितना अच्छा चांस है कि तुम हंड्रेड परसेंट मार्क्स ले सकते हो। मतलब you should try for hundred percent कि कोई भी आंसर गलत नहीं होना चाहिए, कोई जितना ज़्यादा जल्दी में आंसर नहीं देना है। Try your best, give hundred percent so that there are greater chances of your selection, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने अप्लाई किया है, पोजीशंस लिमिटेड हैं, राइट। तो टाइम मैनेजमेंट इज इंपॉर्टेंट। कुछ ऐसे क्वेश्चंस मिलेंगे जहाँ पे तुम्हें अजम्पशंस लेके सॉल्व करना पड़ेगा। व्हेन आई से अजम्पशंस, मान लो कहीं पे एक्स की वैल्यू तुम्हें फाइंड आउट करनी है, राइट, कोई बड़ा इक्वेशन दिया है या पॉलिनोमियल दिया है, तो उसमें तुम कुछ अजम्पशंस लेके, जैसे हमने एक्स की वैल्यू को वन मान लिया, तो क्वेश्चन बहुत जल्दी सॉल्व हो जाता है रेदर देन तुम उसको पूरा सॉल्व करो। तो अजम्पशंस वाले क्वेश्चंस को ध्यान में रखना कि अजम्पशंस लेके सॉल्व किए जा सकते हैं। फिर जो लॉजिकल रीजनिंग के बेसिक क्वेश्चंस होते हैं, राइट, उनमें सबसे कम टाइम लगता है, तो ट्राई करना कि वो वाले क्वेश्चंस फास्ट फास्ट हो जाएं, फिर जो वाले जो क्वेश्चंस बचेंगे उनमें तुम थोड़ा ज़्यादा टाइम दे सको, राइट। तो ये थोड़ा डेटा एनालिटिक्स वाली इंटर्नशिप अप्रेंटिसशिप का प्रोसेस था। इसके बाद there is IT apprenticeship also. When I say IT apprenticeship, इसमें बेसिकली थोड़ा तुम्हारा कंप्यूटर साइंस वाले लोगों को मतलब पता होगा कि तीन सब्जेक्ट्स उनको बोले हैं। सबसे पहला सब्जेक्ट है ये नेटवर्किंग, राइट। फिर दूसरा सब्जेक्ट है ओएस, तीसरा सब्जेक्ट है आईटी हार्डवेयर। इसमें भी यार पैटर्न ऑलमोस्ट सेम है, तीस मिनट में पंद्रह क्वेश्चंस होंगे, मतलब this is as per last year बता रहा हूँ मैं, थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हैं पैटर्न, मतलब that is totally dependent upon them, but last year कुछ ऐसा पैटर्न था, उस हिसाब से I am giving this review, ठीक है। अब networking, OS and IT hardware में क्या कुछ चीज़ें पूछ सकते हैं। नेटवर्किंग एंड ओएस के लिए तो ना यार there is something known as last minute notes, last minute notes on GFG. और ओएस के लिए तो प्ले मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई हुई है, इन दोनों के ना लिंक्स मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मतलब अगर तुम ये भी कर लेते हो ना बहुत जल्दी में, तो there are good number of chances कि तुम ओएस के क्वेश्चंस इसमें कर पाओगे। क्वेश्चंस का level is not very tough, I would say questions का level is easy, right. Questions का लेवल इज़ ईजी। अगर तुमने एक बार भी पढ़ा है, मतलब चीज़ें तुम्हें आती हैं, तो तुम आंसर कर पाओगे थोड़ा सोच के। फिर उसके बाद आती है कंप्यूटर नेटवर्किंग। कंप्यूटर नेटवर्किंग में तुम्हें बेसिक्स क्लियर होने चाहिए, मतलब एच टी टी पी क्या होता है, प्रोटोकॉल्स क्या होते हैं, डब्ल्यू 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 कैसे तुम रिलेट कर पाते हो, सर्वर क्या होता है, क्लाइंट साइड क्या होता है, ये वाली सारी चीज़ें ना थोड़ी बेसिक्स हैं, तो ये बेसिक्स बहुत अच्छे से क्लियर होने चाहिए। फिर उसके बाद अगर हम मतलब लास्ट मिनट नोट्स नेटवर्किंग के भी देखें, last minute notes computer network से अगर हम देखें तो यहाँ पे O S I layer, T C P I P layer, तो इनके प्रेजेंट इनके लेयर्स क्या क्या काम करते हैं, राइट। सेशन लेयर का क्या काम होता है, ट्रांसपोर्ट लेयर का काम, क्या काम होता है, मतलब एटलीस्ट अगर तुम्हारे पास टाइम नहीं है तो तुम ऊपर ऊपर से देख सकते हो यार इसका ये काम होता है, इसका ये काम होता है, ताकि तुम रिलेट कर पाओ इन द एग्जाम। फिर मतलब ये वाली सारी चीज़ें, एच टी टी पी एस क्या होता है, telnet, S S H, F T P, at least तुम्हें इनके मतलब पता होने चाहिए, that is very important, right. MAC layer, protocol layer, T C P U D P में क्या डिफरेंस है, T C P U D P पे क्वेश्चन आया हुआ है लास्ट ईयर भी। फिर different topologies, transmission modes, data link layer, मतलब सारे लेयर्स के जो जो बेसिक फंक्शंस है ना, तो ये बहुत कम पार्ट है। लास्ट मिनट नोट्स में इन्होंने मतलब कंक्रीट में बताया हुआ है सारी चीज़ों को, सारी चीज़ों का निचोड़ बताया हुआ है। तो ये वाले नोट्स पढ़ सकते हो, इनको अच्छे से रिवाइज कर सकते हो। उसके अलावा अगर I would say कि अगर तुम्हारे पास टाइम है एंड तुम्हें नेटवर्किंग पढ़नी है तो there is a playlist on Gate Smashers channel, मतलब यूट्यूब पे एक चैनल है गेट स्मैशर्स, उन्होंने नेटवर्किंग की प्लेलिस्ट बनाई हुई है कंप्यूटर नेटवर्क्स की, तो उसमें काफ़ी अच्छे से पढ़ाया हुआ है, हिंदी में पढ़ाया हुआ है, तो वो तुम्हें काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो वो वाली गेट स्मैशर्स की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो, राइट। आईटी हार्डवेयर में यार basic questions related to your computer science knowledge, basic questions related to मतलब तुम्हें कंप्यूटर्स के बारे में क्या नॉलेज है, कंप्यूटर बूट कैसे होता है, मतलब ऐसी ऐसी चीज़ें, राइट। तो उस टाइप की चीज़ें आईटी हार्डवेयर में पूछी जा सकती हैं। मतलब कुछ थोड़े फिजिकल जो कंपोनेंट्स होते हैं कंप्यूटर सिस्टम के, हार्ड ड्राइव, हार्ड डिस्क, इस टाइप की चीज़ें, मतलब तुम्हें थोड़ा आइडिया होना चाहिए कि ये क्या काम करती हैं, कैसे काम करती हैं। C P U, फिर अंदर थोड़ा हार्डवेयर पार्ट में अगर तुम कंप्यूटर का आर्किटेक्चर देखोगे ना ऊपर ऊपर से, तो फिजिकल जो कंपोनेंट्स हैं कंप्यूटर के उसके बारे में थोड़ी नॉलेज ले सकते हो। मतलब यूट्यूब पे या ये तुम्हें कोई भी ब्लॉग मिल जाएगा, इसके भी मैं एक दो links I will give in the description, वो वाले लिंक से तुम प्रिपेयर कर सकते हो। बेसिकली यही है टेस्ट, मतलब ओवरऑल अगर मैं एनालिसिस करूँ तो test is going to be, I would say it's easy. The main problem is competition, क्योंकि इसमें बहुत सारे लोग पार्ट ले रहे हैं तो कंपटीशन उस लेवल का बढ़ जाता है। तो तुम्हें कंपटीशन का ध्यान रखना है। कंपटीशन का ध्यान रखने के लिए तुम्हें अपने एंड से हंड्रेड परसेंट देना है, मतलब कोई ऐसी चीज़ छूटनी नहीं चाहिए जो तुम छोड़ के आ रहे हो, राइट। एंड तुम्हें थोड़ा टाइम मैनेज करना है टेस्ट में। जो चीज़ें आसान है, जो चीज़ें पता है उनको सबसे पहले करो, एंड जो चीज़ें नहीं पता है उनके लिए मतलब थोड़ा दिमाग लगा के उनको सॉल्व करो। ऐसा बहुत टफ नहीं होगा, ईजी होगा। एंड मेरे को बताना मतलब जब तुम्हारा टेस्ट हो उसके बाद कैसा रहा, कमेंट सेक्शन में आके कैसा रहा टेस्ट, कैसा था एक्सपीरियंस, सो that बाकी अगले आने वाले बैचेस को इसकी, इसके, इसके थ्रू थोड़ा फ़ायदा हो सके, राइट। बाकी इसके अलावा मतलब तुम टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हो। There is a Telegram group जिसमें हम मतलब मेरे को अगर और भी कोई क्वेश्चंस मिलते हैं लास्ट ईयर के तो मैं उस आ, उनको शेयर कर दूंगा in Telegram group, right. Previous year के क्वेश्चन अगर कुछ मिलते हैं कहीं से तो मैं उनको शेयर कर दूंगा। तो तुम टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, इसका लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर टेलीग्राम ग्रुप का लिंक नहीं खुल रहा हुआ तो तुम टेलीग्राम पे जाके सर्च कर सकते हो arsh goyal, ऐसे कॉलन डाल के यूट्यूब, तो ये वाला चैनल है, उसमें ऑलरेडी क्लोज टू सिक्सटी फाइव थाउजेंड लोग हैं, तो ये वाले चैनल पे जाके तुम देख सकते हो, राइट। तो बेसिकली यही था यार इस प्रोग्राम का पूरा प्रोसेस, राइट। इसके लिए कैसे प्रिपेयर करना है, क्या सिलेबस है, कौन कौन से रिसोर्सेज तुम्हें प्रिपेयर करने हैं। बाकी अगर digital marketing and project management की बात करें तो उसमें भी मतलब एज पर मैंने सुना है, बट उसमें मेरी बहुत ज़्यादा रिसर्च नहीं है, उसमें भी you will get only apti and logical reasoning. तो एप्टी एंड लॉजिकल रीजनिंग के लिए digital marketing and project management वाली भी कर सकते हो। उसमें मतलब कुछ टेक का नहीं आएगा, उसमें सब नॉन टेक आएगा। तो बेसिक तुम्हारी मेंटल एबिलिटी जज होगी। Once you are into this program, फिर उसके बाद शायद तुम्हें project management में ये functionalities, agile methodology, scrum methodology, ये सब चीज़ें सिखाई जाएँ, राइट। तो for those people also it's a good opportunity, right. अगर कोई बंदे को जॉब नहीं मिल रही है या he wants to start his career, थोड़ा आईटी में कोई बैकग्राउंड नहीं है, तो अच्छे चांसेस हैं कि तुम्हें इसके थ्रू चांस मिल जाए। बट ये भी है कि दो साल में तुम बहुत चीज़ें सीख लोगे, प्रोजेक्ट बना लोगे, तुम्हारे पास इतना कैपेबल रिज्यूमे होगा कि तुम किसी भी कंपनी में जाके अप्लाई कर सकते हो and you will get a job, right. तो that was it for this particular video यार। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर जाना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। We are very close to hundred K subscribers, hundred K होने वाले हैं बहुत जल्दी। ऐसे तुम्हारा सपोर्ट बना रहेगा तो और अच्छे से हम इस चैनल को ग्रो करेंगे। Thank you so much everyone, all the best, good luck and bye.